सो, ये जो बॉक्स है इस बॉक्स के अंदर है हमारे पास 6800 रुपए वाला एक iPhone और Shopclues से इसे मैंने ऑर्डर किया था जिस कंडीशन में उस कंडीशन का यहाँ पे नाम था super mint condition like new. तो चलिए बॉक्स को खोलते हैं, देखते हैं कि 6800 रुपए में कैसा iPhone मिला है। जनरली यहाँ पे बॉक्स आप लोग देख सकते हो Shopclues का कुछ इस तरह से बॉक्स आपको देखने को मिलता है। तो फटाफट चलिए इसको खोलते हैं। और Shopclues से इससे पहले मैंने कभी भी अनबॉक्सिंग नहीं किया है, सो ये मेरा पहला अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस रहने वाला है Shopclues के ऊपर। तो चलिए फटाफट सारी चीज़ों को हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर आप लोग देख सकते हो और एक हमें बॉक्स देखने को मिल जाता है जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसको भी हम लोग खोल लेते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिल जाता है। Shopclues का यहाँ पे स्टिकर लगाया हुआ है, तो यहाँ पे सील है चारों तरफ से, ऐसा कोई इशू नहीं है। और यहाँ पे जैसे ही हम लोग बॉक्स को खोल लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग इसके अंदर हमें और एक बॉक्स देखने को मिल जाता है। चलिए इसको भी हम लोग निकाल लेते हैं और देखते हैं कि इस बॉक्स के अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिल जाता है। बॉक्स देख सकते हो एकदम प्लेन व्हाइट सा बॉक्स है और इसके ऊपर एक स्टिकर लगाया हुआ है, क्या फोन है उसके बारे में डिटेल्स है, लेकिन ये एक ओरिजिनल बॉक्स नहीं है, यहाँ पे आप लोग वो चीज़ समझ सकते हो। तो चलिए इसको भी हम लोग ओपन करके देखते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिल जाता है। तो बॉक्स के अंदर हमें सबसे पहले फ़ोन देखने को मिल जाता है और देख लेते हैं कि और क्या कुछ देखने को हमें मिलता है। तो यहाँ पे एज यूजुअल आप लोग देख सकते हो चार्जर केबल हमें देखने को नहीं मिलता है। सो जिस प्राइस में मैंने खरीदा है उस प्राइस में यहाँ पे हम लोग इससे ज़्यादा क्या उम्मीद कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग फ़ोन को खोल के देख लेते हैं। फ़ोन में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दो स्टिकर लगाया हुआ है और यहाँ पे फ़ोन का कंडीशन आप लोग देख सकते हो किस तरह का कंडीशन है। तो चलिए एक बार इसका हम लोग फिजिकल ओवरव्यू कर लेते हैं। तो एज यूजुअल आप लोग यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन का यहाँ पे जो फिजिकल कंडीशन है वो काफ़ी अच्छा कंडीशन में है। That's mean यहाँ पे पॉसिबली ये भी चांस हो सकता है कि इसका जो पूरा का पूरा इसका जो बॉडी है, ये जो कैबिनेट है, इसको चेंज किया गया है, तभी आपको ये फ़ोन इतना ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो किसी भी जगह पे कोई भी एज सच स्क्रैच वगैरह मुझे देखने को नहीं मिलता है और यहाँ पे कोई दाग वगैरह भी नहीं है, कोई डेंट भी देखने को नहीं मिल रहा है। फ्रेम की अगर बात करें तो फ्रेम भी आप लोग देख सकते हो एकदम अनटच कंडीशन में है, सुपर न्यू कंडीशन जैसा कि कहा गया था वैसा ही कंडीशन का फ़ोन है। अगर हम लोग सामने की तरफ से देखें तो सामने भी आप लोग देख सकते हो कोई भी स्क्रैच वगैरह हमें बिल्कुल देखने को नहीं मिलता है। तो इसका मतलब यही होता है कि फ़ोन का ये जो कंप्लीट फ्रेम है उसको ही चेंज किया गया है इंक्लूडिंग डिस्प्ले। तो यहाँ पे ये जो है इसको भी चेंज किया गया है और बैक को भी चेंज किया गया है।
तभी आपका ये जो छः सात साल पुराना फ़ोन है वो दिखने में कुछ इस तरह का लग रहा है। यहाँ पे बिल वगैरह भी हमें देखने को नहीं मिलता है। हालांकि ऑनलाइन बिल मुझे ऑलरेडी अपने जीमेल पे मिल चुका है, वो चीज़ मैं आप लोगों को शो कर दूंगा। यहाँ पे आप लोग देखो ये दो स्टिकर लगाए हुआ है। तो पहले एक बार हम लोग स्विच ऑन कर लेते हैं, सारी चीज़ों को चेक कर लेते हैं और अगर सारा चीज़ सही रहता है उसके बाद ही हम लोग ये स्टिकर को हटाएंगे। अदर केसेस में हो सकता है कि ये लोग रिटर्न लेने में बड़ा दिक्कत दे सकता है। तो यहाँ पे हमने फ़ोन को स्विच ऑन कर लिया, आप लोग देख सकते हो फ़ोन स्विच होना स्टार्ट हो गया है। तो चलिए फटाफट मैं सारी चीज़ों को सेट कर लेता हूँ और सेट करने के बाद मैं इस फ़ोन के बारे में जितना भी डिटेल्स मुझे पता चलता है, क्या कुछ खराबी है, क्या कुछ अच्छा देखने को मिलता है, बैटरी हेल्थ कैसा देखने को मिलता है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहाँ पे कौन सा कौन सा पार्ट्स चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है, वो भी हम लोग थ्री यू टूल्स में चेक करके आप लोगों को डिटेल्स में बताएंगे। सो, फ़ोन को यहाँ पे मैंने कम्प्लीटली सेटअप कर लिया है और सेटअप करने के बाद आप लोग देख सकते हो फ़ोन और ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ पे एक चीज़ तो आपको भी मानना पड़ेगा, iPhone 6s 2014 का एक फ़ोन है, तो अल्टीमेटली ये 10 साल पुराना एक फ़ोन है, लेकिन 10 साल पहले भी iOS में ऐसा डिवाइस बनता था जो कि दिखने में आज के डेट में भी आपको बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे ट्रिमेंडस लगता है, जो चीज़ आप लोग देख सकते हो। और ऐसे पकड़ने पे आपको इन हैंड फील जो है वो किसी भी एंगल से ऐसा नहीं लगेगा कि आपने एक 10 साल पुराना फ़ोन को पकड़ा है। अगर हम लोग यहाँ पे डिस्प्ले की साइड से भी देखें तो डिस्प्ले के साइड से भी ये फ़ोन जो है वो एज सच आपको ओल्ड फील नहीं होगा। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं फ़ोन में क्या कुछ चीज़ें अच्छा मिल जाता है, क्या कुछ चीज़ें ख़राब देखने को मिल जाता है, ए टू जेड हम लोग बात करेंगे। अगर हम लोग यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल में चलेंगे, जो कि आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से है, ब्राइटनेस आपको काफ़ी अच्छा देखने को यहाँ पे मिल जाता है। और iPhone 6s के टाइम पे यहाँ पे आपको ट्रू टोन वगैरह देखने को नहीं मिलता था, जो कि यहाँ पे मिसिंग है, तो इसमें भी कोई इशू नहीं है। बाकी मैंने ऑलरेडी अपने सिम कार्ड को यहाँ पे लगा लिया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग एक कॉल करके देखते हैं और देखते हैं कि एक्चुअल में जो सिम है वो वर्किंग है कि नहीं। हालांकि मैंने यहाँ पे जियो का फोर जी सिम यूज कर रहा हूँ, उस हिसाब से हमें पता लग जाएगा कि इसमें फोर जी सपोर्ट करता है कि नहीं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऑलरेडी सिम जो है वो सपोर्टेड है और कॉलिंग हम लोग कर सकते हैं, कोई कॉलिंग में भी इशू नहीं है। और बाकी स्पीकर की मैं अगर बात करूं तो स्पीकर आप लोग सुन सकते हो, एकदम क्रिस्टल क्लियर क्रिप साउंड आ रहा है। अब चलिए हम लोग चेक कर लेते हैं कि इसमें बटन्स हमें कैसा देखने को मिलता है। तो बटन्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, plus button, minus button, silent button की बात करें तो ये भी वर्किंग है। साथ ही साथ अगर पावर बटन की बात करें तो पावर बटन भी यहाँ पे परफेक्टली वर्किंग है। मैंने ऑलरेडी अपना टच आईडी, जो कि फिंगरप्रिंट सेंसर ही होता है, उसको सेटअप कर लिया है। चेक कर लेते हैं कि ये टच आईडी काम कर रहा है कि नहीं।
तो एज you can see यहाँ पे जो टच आईडी है वो भी काम कर रहा है और ऐसा नहीं ये स्लो काम कर रहा है, काफ़ी ये स्पीड काम कर रहा है, जो चीज़ आप लोग यहाँ पे भी नोटिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे टच आईडी में भी कोई इशू नहीं है। चलिए एक बार हम लोग कैमरा को चेक कर लेते हैं और देखते हैं कि इसमें कैमरा प्रॉपरली वर्किंग है कि नहीं। तो एज you can see अगर हम लोग बैक कैमरा की बात करें तो बैक कैमरा यहाँ पे प्रॉपरली वर्किंग कंडीशन में है, कोई भी इशू नहीं है। और यहाँ पे ऐसा भी नहीं है कि फ़ोटो का जो क्वालिटी है वो बहुत ही ख़राब है, एज सच फ़ोटो क्वालिटी भी हमें ठीक ठाक देखने को मिल जा रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे फ्रंट कैमरा की बात करें सो फ्रंट कैमरा भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, फ्रंट कैमरा भी प्रॉपरली वर्किंग है। और इसमें भी अगर हम लोग फोटो वोटो क्लिक करेंगे तो एज सच कोई भी इशू नहीं होगा, फोटो क्वालिटी भी यहाँ पे ठीक ठाक है। तो प्राइस के अकॉर्डिंग या तो 10 साल पुराना फ़ोन के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो फ़ोन में फ़ोटो क्वालिटी अच्छा है, लेकिन अगर आज के डेट में आप किसी भी फ़ोन के साथ इसको कंपैरिजन करोगे उस केस में हो सकता है आपको कैमरा क्वालिटी जो है वो उतना अच्छा नहीं लगे। इस प्राइस ब्रैकेट में आप इससे ज़्यादा उम्मीद भी नहीं कर सकते हो, क्योंकि अल्टीमेटली ये एक छः हज़ार आठ सौ रुपये का फ़ोन है। हालांकि इसका प्राइस आठ हज़ार था, लेकिन मैंने यहाँ पे कुछ कूपन वूपन यूज़ करके फ़ोन को छः हज़ार आठ सौ रुपये में मंगा लिया है। उसके अगेंस्ट में मैं डेफिनेटली ये कह सकता हूँ कि फ़ोन का जो कैमरा क्वालिटी है वो ठीक ठाक हमें देखने को मिल जाता है। एक बार डिस्प्ले क्वालिटी चेक करने के लिए हम लोग यूट्यूब को ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने अभी अभी यूट्यूब को इंस्टॉल कर लिया है, सो यूट्यूब इंस्टॉल भी हो गया, दैट्स मीन इसमें ऐप स्टोर भी सपोर्ट कर रहा है। सो डिस्प्ले क्वालिटी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ख़राब मैं नहीं कह सकता हूँ। जिस प्राइस ब्रैकेट में मैंने इस फ़ोन को ख़रीदा है उसके अकॉर्डिंग इसका जो डिस्प्ले है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पे आप लोग सारी चीज़ें जो है वो देख सकते हैं, कोई भी इशू नहीं है। साउंड क्वालिटी भी है वो ज़बरदस्त देखने को मिल जाता है। बाकी इस फ़ोन में हमें 3.5 पॉइंट mm जैक का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे हम लोग 3.5 mm जैक लगा के एक बार चेक कर लेंगे कि 3.5 mm जैक जो है वो वर्किंग है कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लगा लिया है और यहाँ पे 3.5 mm जैक जो है वो कम्प्लीटली वर्किंग है और यहाँ पे साउंड क्वालिटी भी ठीक ठाक सुनाई दे रहा है। तो चलिए एक बार बैटरी हेल्थ भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ ऑन कैमरा कितना यहाँ पे बैटरी हेल्थ हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे बैटरी हेल्थ सेक्शन में चलेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैक्सिमम कैपेसिटी जो है वो हमें 100% देखने को मिल जाता है। 10 साल पुराने में फ़ोन में अगर 100% बैटरी हेल्थ देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे आप ये श्योर हो जाओ कि इसका बैटरी भी रिप्लेसमेंट किया गया है। अब चलिए हम लोग थ्री you tool से चेक करते हैं और देखते हैं कि इस फ़ोन में क्या-क्या पार्ट्स जो है वो चेंज किया गया है और क्या-क्या पार्ट्स हमें ओरिजिनल देखने को मिल जाता है। सो थ्री यू टूल्स का रिपोर्ट आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। थ्री यू टूल्स में यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंटली बैटरी लाइफ 100% ही शो कर रहा है।
चार्ज टाइम की अगर बात करें तो जीरो टाइम दिखा रहा है, दैट्स मीन ये बैटरी रिप्लेसमेंट होने के बाद डायरेक्टली फ़ोन मेरे पास आया है। और बाकी अगर हम लोग यहाँ पे स्पेसिफिकेशन वगैरह देखेंगे तो यहाँ पे हमें सारे चीज़ जो है देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो iPhone six sixty four G B gold colour दिखा रहा है। जेल ब्रेक की बात करें तो नो है। और अगर हम लोग यहाँ पे सेल्स मॉडल की बात करें तो आप लोग देख सकते हो सी एच ए मॉडल है, दैट्स मीन इसका सेल्स रीजन जो है वो चाइना है। बाकी अगर हम लोग यहाँ पे व्यू वेरिफिकेशन रिपोर्ट को क्लिक करेंगे, व्यू वेरिफिकेशन रिपोर्ट में आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एज it is यहाँ पे नॉर्मल शो कर रहा है। तीन जगह पे यहाँ पे आपको रेड कलर का शो होता हुआ दिखेगा, जो कि है battery serial number, battery change है इसका। रियर कैमरा की अगर बात करें तो वो भी चेंजेस है और फ्रंट कैमरा की अगर बात करें तो वो भी चेंजेस है। बाकी यहाँ पे हर एक चीज जो है वो आपको ओरिजिनल देखने को मिल जाता है। टेस्टिंग स्कोर की अगर बात करें तो 81 टेस्टिंग स्कोर है। अदर देन यहाँ पे रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा चेंज होने के बावजूद भी कैमरा क्वालिटी से मैं उतना ज़्यादा डिप्रेस नहीं हुआ हूँ। कैमरा क्वालिटी इसमें आपको लगभग सही देखने को मिल जाता है। सो, ये था मेरा इनिशियल अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस Shopclues से जो मैंने ये फ़ोन ऑर्डर किया है। बाकी आप लोग चाहे तो Shopclues से डेफिनेटली ऑर्डर कर सकते हैं और जिस तरह का ऑफर लगा के मैंने ऑर्डर किया है उस तरह का ऑफर लगा के भी आप लोग इसे बाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस अभी तक तो सही है। बाकी कुछ दिनों के बाद मैं इसका एक डिटेल्स रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और उस वीडियो में मैं अल्टीमेटली आप लोगों को बता पाऊंगा कि फ़ोन में सारे के सारे जो चीज़ है वो कैसा एक्सपीरियंस दे रहा है अगर आप लोग 2023 में इस फ़ोन को यूज़ करोगे। हालांकि इस फ़ोन को यूज करने के बाद मैं सेल ही करने वाला हूं, तो लगभग 2-4 दिन बाद इसका एक फुल रिव्यू आएगा, उसके बाद इस फ़ोन को मैं सेल कर दूंगा। तो अगर आप लोगों में से किसी को ये फ़ोन बाय करना है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक जो होगा वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो ये था कंप्लीट वीडियो। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.